हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं नीरज राय और स्वागत है आपका PHARMAHUTS में। दोस्तों, हम लोग शुरू कर रहे हैं diploma in pharmacy first year के सिलेबस को और एक सब्जेक्ट है health education and community pharmacy, उसकी शुरुआत करेंगे, उसके लेक्चर्स की शुरुआत करेंगे। तो सबसे पहला जो चैप्टर इसका है हेल्थ एंड डिजीज़, और हम लोग इसी के पहले पार्ट के का डिस्कस करेंगे। तो चलिए देख लेते हैं सबसे पहले कि इसमें क्या-क्या सिलेबस है, क्या-क्या टॉपिक्स हैं जो आपको पढ़ने हैं। तो सबसे पहला जो टॉपिक है वो है कॉन्सेप्ट ऑफ हेल्थ, जिसमें आपको पढ़ना है introduction, dimensions of health, determinants of health, indicators of health. तो एक्चुअली इस वीडियो में हम लोग इसी के बारे में डिस्कस करेंगे, बाकी अलग वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो इसमें और भी क्या टॉपिक्स हैं, कॉन्सेप्ट ऑफ डिजीज़, जिसमें आपको पढ़ना है introduction, natural history of the disease, disease agents, and next आपको जो टॉपिक पढ़ना है इसमें concept of prevention of the disease, जिसमें आपको पढ़ना है introduction and levels of the preventions. ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हमें डिस्कस करनी है। तो चलिए हम देखते हैं अभी कॉन्सेप्ट ऑफ हेल्थ के बारे में। दोस्तों, अगर हम बात करें कॉन्सेप्ट ऑफ हेल्थ की, तो यहाँ पे एक बात आपको बताई जाती है। तो सबसे पहले कि आप इंट्रोडक्शन जब आप पढ़ते हैं तो हेल्थ के बारे में, हेल्थ की डेफिनेशन आपको पता होनी चाहिए, जो कि एक्यूरेट डेफिनेशन है, जो कि डब्ल्यू एच ओ ने 1948 में दिया था। इन्होंने बताया क्या था, इन्होंने बताया था कि health is defined as a state of the complete physical, mental and social well-being and not merely an absence of the disease or infirmity. कहने का मतलब जो हेल्थ होती है वो किसी भी व्यक्ति का कि मेंटल, फिजिकल और सोशल, ये जो कंडीशंस हैं ये बिल्कुल सही होनी चाहिए, ना कि केवल ये कि उसके अंदर कोई रोग नहीं है। ठीक है, मतलब अगर उसके अंदर ऐसा नहीं है कि अगर कोई रोग नहीं है तो वो स्वस्थ है, ऐसा नहीं होता। उसके अंदर उसका जो मेंटल क्वालिटी है, उसकी जो सोशल क्वालिटी है वो अच्छी होनी चाहिए। ये बताया जाता है इस एक्ट के तहत, एक्ट नहीं एक्चुअली इस डेफिनेशन के तहत, ठीक है, जो कि डब्ल्यू एच ओ ने डेफिनेशन दिया था 1948 में। दोस्तों, हेल्थ का मतलब होता है कि एक तरह से पॉजिटिव कॉन्सेप्ट, मतलब आपकी बॉडी बिल्कुल सही से सही से काम कर रही है, बिल्कुल ठीक ठाक है, आपकी फिजिकल कैपेबिलिटीज सही चल रही हैं, उसी को हम लोग बोलते हैं हेल्थ। थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। अगर हम कॉन्सेप्ट ऑफ हेल्थ में ही कुछ इंट्रोडक्शन में और कुछ बातें करें तो इंडियन गवर्नमेंट ने 1983 में इंडियन गवर्नमेंट ने 1983 में एक नेशनल हेल्थ प्रोग्राम लॉन्च किया था, जिसका कुछ एम था, कुछ ये एम था कि जो है लोगों के पास हेल्थ सही से पहुंचे। क्या क्या एम था थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं।
तो जितने भी लोग हैं उनके अंदर मतलब जो इन्फेक्शियस डिजीज़ फैल रही है उसकी चेक, उसको चेक करने के लिए, उसकी जांच करने के लिए लोगों के पास एक प्रॉपर हेल्थ सर्विसेज पहुँचें और वो जो इन्फेक्शियस डिजीज़ हैं उन सभी की जांच करें और उन सभी की जांच करके उन सभी को मेडिकेशन करें उन सभी का, ठीक है। तो ये काम किया गया था गवर्नमेंट के द्वारा नेशनल हेल्थ प्रोग्राम के तहत। नेक्स्ट क्या है कि जितने भी लोग हैं, चाहे वो रूरल, रूरल एरिया के हैं या सब रूरल एरिया के हैं, मतलब ग्रामीण क्षेत्र के हैं, क्योंकि ग्रामीण क्षेत्र में पहले हेल्थ सर्विसेज नहीं पहुंच पाती थी, तो हेल्थ सर्विसेज ग्रामीण क्षेत्रों में पहुँचें उसके लिए गवर्नमेंट ने नेशनल हेल्थ प्रोग्राम को बनाया था, जिससे रूरल और सब रूरल एरियाज़ में भी मेडिसिन पहुंच पाए, जो उसका ट्रीटमेंट है मेडिसिन का वो पहुंच सके, डिजीज़ का ट्रीटमेंट किया जा सके। नेक्स्ट है to conduct the vaccination programme. Vaccination programme करने के लिए भी कौन से जो नेशनल हेल्थ प्रोग्राम था उसमें इसका भी शेड्यूल बनाया गया कि जो वैक्सीनेशन प्रोग्राम है वो भी किया जाए। देखिए तो बहुत सारी वैक्सीनेशन की जाती हैं आजकल, ठीक है। नेक्स्ट है to stabilise the health sub centre. तो ऐसे रूरल एरिया में जो सब सेंटर्स थे उनको विकसित किया गया, जो प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स थे मतलब पी एच सी थे उनको विकसित किया गया और कम्युनिटी हेल्थ सेंटर्स भी विकसित किए गए और वहाँ पे एक ट्रेंड मैन पावर दी गई, मतलब पूरे डॉक्टर्स होते हैं, आपने लोगों ने सुना होगा कि सी एच सी होता है, पी एच सी होता है, सब सेंटर्स होते हैं, तो वो सब बनाए गए ताकि लोगों को मतलब बिल्कुल डाउन टू अर्थ उनको हेल्थ सर्विसेज दी जा सकें, ठीक है। अभी हम नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा, या उससे पहले एक मैं आपको चीज़ और बताऊं कि गवर्नमेंट के द्वारा कुछ न्यू फिलोसफी लाई गई हेल्थ के लिए, जिसके तहत जो हेल्थ जो होती है वो प्रत्येक व्यक्ति का एक फंडामेंटल राइट होती है, एक मूल अधिकार होती है, और, और जो है आसानी से सबको हेल्थ मिल जाए, ये सबका अधिकार होता है। ये सब नई पॉलिसीज़ के तहत बनाया गया। इंट्रोडक्शन में आप थोड़ा सा बढ़ा के लिख सकते हो, उसमें कोई बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं है। थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और देखते हैं डायमेंशंस ऑफ हेल्थ। इंट्रोडक्शन हो गया कॉन्सेप्ट ऑफ हेल्थ में, अब बात करते हैं डायमेंशंस ऑफ हेल्थ। डायमेंशंस का मतलब होता है कि बीमा, मतलब कि इतना समझ लीजिए कि हेल्थ कहाँ कहाँ तक है, उसी को हम बोलते हैं डायमेंशंस ऑफ हेल्थ। तो हेल्थ एक कॉम्प्लेक्स चीज़ है, वो तो सही बात है, लेकिन किसी भी व्यक्ति की फंक्शनैलिटी को मैनेज करने के लिए, किसी व्यक्ति की फंक्शनैलिटी को मैनेज करने के लिए आपको कुछ पैरामीटर्स की आवश्यकता होती है और डब्ल्यू एच ओ ने वो पैरामीटर रिकॉग्नाइज किया। शुरुआत में इन्होंने बताया कुछ पैरामीटर्स होते हैं, जैसे फिजिकल हेल्थ होती है, मेंटल हेल्थ होती है, सोशल हेल्थ होती है, ठीक है। इससे हम हेल्थ की पैरामीटर इसको बना सकते हैं। और फिर स्पिरिचुअल हेल्थ है, इमोशनल हेल्थ है, इन्वायरमेंटल हेल्थ है। तो ये सभी जो है डायमेंशंस ऑफ हेल्थ होते हैं, जिसमें हम लोग डिस्कस करेंगे फिजिकल, मेंटल और सोशल और स्पिरिचुअल हेल्थ के बारे में, ठीक है। ये क्या होती है, कैसी हेल्थ होती है।
तो एक्चुअली अगर हम बात करें यहाँ पे फिजिकल हेल्थ के बारे में, तो फिजिकल हेल्थ अगर देखा जाए तो physical health is defined as a state indicating perfect functioning of the body. अगर किसी की बॉडी परफेक्ट फंक्शन कर रही है तो कहने का मतलब वो ठीक ठाक है, उसकी फिजिकल हेल्थ अच्छी है, ठीक है, उसकी फिजिकल हेल्थ ठीक ठाक है, उसकी फिजिकल हेल्थ अच्छी है, इसी को हम बोलते हैं कि फिजिकल हेल्थ, ठीक। अब इसमें होता क्या है कि जैसे हम आपकी बॉडी बॉडी जो है सही से फंक्शन कर रही है और साथ ही साथ में आपकी एपेटाइट अच्छी है, भूख अच्छी लग रही है, आपको अच्छी नींद आ रही है, अच्छी सांस आ रही है, आपकी स्किन क्लीन है, आपकी आईज़ जो है वो चमकदार है, ऐसा लगता है कि बिल्कुल आप ठीक ठाक है, कोई आपको दिक्कत नहीं है, तो एक फिजिकल हेल्थ होती है। तो देखने से आपकी किस शरीर आपका कैसा है, आपकी बॉडी कैसी है, that is known as the physical health, ठीक। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, दूसरी जो हेल्थ है वो आपकी है मेंटल हेल्थ। मेंटल हेल्थ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। इसको कैसे डिफाइन किया जाता है? It is defined as the balance between the individual and surrounding world including the environment. मतलब कोई व्यक्ति अपने चारों तरफ के वातावरण से कैसे संपर्क रख पाता है, वो एक मेंटल हेल्थ की वजह से ही संभव है, <clears throat> ठीक है। तो इसमें क्या है कि क्या क्या रीजंस होंगे तब आप बोलोगे कि जो मेंटल हेल्थ है वो सही है किसी व्यक्ति की। तो सबसे पहले एक इंडिविजुअल जिसकी आप मेंटल हेल्थ देख रहे हैं, अगर उसकी तब सही होगी जब उसके अंदर कोई इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट ना चल रहा हो। इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट का मतलब अंदर मन में कोई ऐसा भ्रम ना चल रहा हो कि यार ये करूँ वो करूँ, कैसे करूँ कैसे ना करूँ, क्या होगा मेरा क्या नहीं होगा। तो मतलब ऐसी कुछ बातें जो होती हैं हमेशा आदमी सोचता रहता है तो मेंटल हेल्थ उसकी सही नहीं रहती, ठीक है। तो उसके अंदर कोई इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट ना हो। दूसरा कि he should be well adjusted with a surrounding, मतलब अपने चारों तरफ जो है लोगों के साथ में एडजस्ट करना उसको आता हो और एडजस्ट कर पाता हो। उसके बाद वो अपने आप को जानता है, अपनी अपनी आवश्यकताओं को जानता हो, अपनी प्रॉब्लम्स को जानता हो और अपने लक्ष्य को जानता हो। ऐसा नहीं कि वो अंधकार में जी रहा हो तो उसकी मेंटल हेल्थ सही नहीं होती है, मतलब वो बिल्कुल अपने बारे में सब कुछ जानता है तो उसकी मेंटल हेल्थ अच्छी होती है। उसके बाद उसके ऊपर अपने ऊपर उसको जल्दी जल्दी गुस्सा नहीं आता, उसका सेल्फ कंट्रोल अच्छा होता है। जो व्यक्ति का मेंटल हेल्थ सही होती है उनका सेल्फ कंट्रोल अच्छा होता है, जल्दी से उन्हें गुस्सा नहीं आता, ठीक ठाक रहते हैं। नेक्स्ट है कि individual on facing the problems should try to solve them intelligently. कहने का मतलब जो व्यक्ति हैं वो मेंटल हेल्थ जिसकी अच्छी होती है तब कहेंगे मेंटल हेल्थ अच्छी है जब वो अपनी प्रॉब्लम्स को इंटेलिजेंटली सॉल्व करे, मतलब एक ऐसे अच्छे से सॉल्व करे, ठीक है, ऐसे उससे घबरा मत जाए। तो ये होती है आपकी सोशल, सोशल नहीं मेंटल हेल्थ। अब बात करते हैं सोशल हेल्थ के बारे में, थोड़ा सा सोशल हेल्थ देखेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं देखेंगे। तो it is defined as the quality sorry quantity and quality of an individual to inner personality and the extent of involvement with the community. कहने का मतलब एक व्यक्ति की अपनी पर्सनालिटी कैसी है खुद की, और वो लोगों के साथ कम्युनिटी में कैसे रह रहा है और कितना इन्वॉल्वमेंट उसका है। बहुत सारे लोग हैं जो सोसाइटी में नहीं जाना पसंद करते हैं, उनकी सोशल हेल्थ अच्छी नहीं होती, कहने का मतलब, ठीक है।
तो लोगों के बीच नहीं जाना पसंद करते हैं, शर्म आती है उनको, स्टेज पे नहीं जाना पसंद करते हैं, ठीक है, लोगों से बातचीत करना नहीं पसंद करते हैं, अपने सोसाइटी में लोगों के साथ रहना नहीं पसंद करते हैं। तो ऐसा का मतलब यह है कि उनकी सोशल हेल्थ जो है वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, ठीक है। तो व्यक्ति की सोशल हेल्थ अच्छी होनी चाहिए, लोगों से बातचीत करना, लोगों से स्किल्स जो है आपके पास तभी डेवलप होंगी जब आप लोगों से बातचीत करेंगे, लोगों से रिलेशनशिप बनाना। तो जिसकी सोशल हेल्थ कमज़ोर होती है वो लोगों से रिलेशनशिप नहीं बना पाते हैं, लोगों से बात नहीं कर पाते हैं। तो क्योंकि ऐसा करना चाहिए, लोगों को रिलेशनशिप बनाना चाहिए लोगों से, इससे जो है आपको फ़ायदा मिलेगा। फ़ायदा ये मिलेगा कि आपको अच्छा लगेगा, ठीक है, और साथ ही साथ में आपको बहुत ज़्यादा हेल्प हो सकेगी। Also to live independently in life, कहने का मतलब आप इतना समझ लीजिए कि आप एक अपना स्वतंत्र रूप से जीवन जी पाएंगे। ये सोशल हेल्थ आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नेक्स्ट होता है स्पिरिचुअल हेल्थ। स्पिरिचुअल हेल्थ की बात करें तो it is a defined as a personal matter involving the values and benefits providing a purpose in an individual's life. ये अपनी पर्सनल चॉइस होती है। स्पिरिचुअल हेल्थ की बात करें तो कुल मिला के एक आध्यात्मिक हेल्थ हेल्थ होती है कि आदमी का जैसे खास करके धर्म जाति के आधार पर ही ये सभी जो है विश्वास आता है लोगों के अंदर, ठीक है। तो ये भी एक प्रकार की हेल्थ होती है, इसको भी हेल्थ माना जाता है। और मेडिकल साइंस में अभी बात करें तो एक्चुअली मेडिकल जैसे बुक्स में तो यही लिखा गया है कि मेडिकल साइंस में आत्मा और शरीर को अलग अलग चीज़ें मानी जाती हैं और शरीर को स्वस्थ रखने के लिए मेडिसिन्स की आवश्यकता होती है और दिमाग को मतलब ब्रेन को स्वस्थ रखने के लिए, जिसको हम एक्चुअली आत्मा बोल रहे हैं, उसको स्वस्थ रखने के लिए हमको चाहिए होता है कुछ स्पिरिचुअलिटी, मतलब कुछ अच्छी सोच, साथ में मेडिटेशन। कहने का मतलब शरीर के लिए मेडिटेशन और दिमाग के लिए मेडिटेशन, ठीक है, ये इस चीज़ की आवश्यकता होती है। और इससे आदमी खुद को अच्छे से एक्सप्लेन कर पाता है और अच्छे से जान पाता है स्पिरिचुअल हेल्थ जिसकी अच्छी होती है। तो एक चीज़ स्पिरिचुअल हेल्थ, ये सारी बातें जो मैं आपको बोल रहा हूँ, ये सारी बातें आप लिखोगे तो आपका इस ऐसा ना पैराग्राफ बहुत बड़ा सा बन जाएगा, ठीक है। बस इसको इंग्लिश में थोड़ा सा ट्रांसलेट कर सकते हो, हिंदी में भी लिख सकते हो, आपके पेपर जो है हिंदी में भी आप दे सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, डिटर्मिनेंट्स ऑफ हेल्थ के बारे में बात करते हैं। डिटर्मिनेंट्स ऑफ हेल्थ क्या होती है, तो देखिएगा अगर बात करें डिटर्मिनेंट्स की, तो डिटर्मिनेंट्स का मतलब होता है कुछ ऐसे फैक्टर्स जो कि आपकी हेल्थ को इन्फ्लुएंस करते हैं, उनको हम बोलते हैं डिटर्मिनेंट्स ऑफ हेल्थ। इन्फ्लुएंस करने का मतलब अच्छा भी कर सकते हैं, ख़राब भी कर सकते हैं, that's known as a determinants of health. जैसे example income and social status. अब इसमें हेडिंग डालोगे, इसमें आप कुछ लिख सकते हो। तो किसी भी व्यक्ति की इनकम और उसका सोशल स्टेटस जो है वो उसकी हेल्थ पे प्रभाव डालता है। कैसे डालता है सोचिए।
आप बहुत ज़्यादा पैसा कमा रहे हैं, आप अच्छी सामग्री घर में लेकर के आएंगे, आपकी हेल्थ अच्छी रहेगी, खाएंगे अच्छा, आपकी हेल्थ अच्छी रहेगी, ठीक है। तो ऐसा व्यक्ति जिसकी इनकम अच्छी है, जिसकी सोशल स्टेटस जिसका अच्छा है, उसकी राज्य उसके लोगों से मिलने जुलने की, मतलब अच्छे लोगों से मिल रहे जुल रहे हैं, ठीक है, गंदगी के पास नहीं जा रहे हैं, तो बीमारियां नहीं होंगी। मेरे कहने का मतलब है कि ऐसे व्यक्ति जो हैं वो उनकी हेल्थ पर इनकम का, सोशल स्टेटस का प्रभाव पड़ता है। और ऐसे व्यक्ति जिसकी इनकम कुछ नहीं है, वो उसके पास खाने के लिए सही नहीं है, तो उनको पोषण नहीं मिल रहा है, इम्यूनिटी कमज़ोर हो जा रही है, उनको बीमारियां हो जाएंगी। तो यही सब होता है, इनकम का प्रभाव पड़ता है। और सोशल स्टेटस में जैसे बहुत सारे लोग बहुत गंदी जगह पे रहते हैं, उनका कोई सोशल स्टेटस उतना अच्छा नहीं होता है लोगों के, ठीक है, तो वहाँ से भी गंदगी की वजह से बहुत सारा कंटेमिनेशन होता है, कंटेमिनेशन से बीमारियाँ हो जाती हैं, ठीक है, तो उनकी हेल्थ ख़राब हो जाती है। Next, employment. अब देखिएगा, एम्प्लॉयमेंट दो प्रकार का हो सकता है, एक अच्छा एम्प्लॉयमेंट, एक ख़राब एम्प्लॉयमेंट। ये भी आपके शरीर पे प्रभाव डालता है, आपके हेल्थ पे प्रभाव डालता है। एक एम्प्लॉयमेंट से आपको इनकम आएगी, इनकम आएगी तो आप अच्छे बन पाएंगे, आपको हेल्थी बन पाएंगे, ठीक है। लेकिन एम्प्लॉयमेंट और किस तरह से गलत प्रभाव डालती है, बहुत सारी ऐसी जॉब्स होती हैं बहुत स्ट्रेसफुल होती हैं, तो व्यक्ति के जीवन पर वो नेगेटिव प्रभाव डालती हैं, हेल्थ पे नेगेटिव प्रभाव डालती हैं और आपको बीमार कर सकती हैं, ठीक है। तो एक तो ये हो गया। नेक्स्ट आपका एजुकेशन। तो एजुकेशन आपको पता है, एजुकेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है और एक ऐसा लेवल है एजुकेशन जो कि आपके लिए इनकम लेकर के आता है। तो एजुकेशन रहता है किसी व्यक्ति के पास तो हेल्थ पे प्रभाव पड़ता है कि एजु हेल्थ की तरफ वो एजुकेटेड रहता है, उसको पता है कि कैसा है, मतलब कैसे कैसे हमें काम करना है कि हमारी हेल्थ अच्छी रहे। और दूसरी चीज़, दूसरा क्या रहता है कि जैसे कोई एजुकेटेड पर्सन है तो उसको अच्छी एम्प्लॉयमेंट मिलेगी और अच्छा एम्प्लॉय होगा तो अच्छी इनकम करेगा, अच्छी इनकम करेगा तो फिर उसकी उसकी जो सोशल स्टेटस है वो अच्छा होगा, तो वो उसका हेल्थ भी अच्छा होगा। तो ये फिर से जो एजुकेशन है वो किसी व्यक्ति के हेल्थ पे डायरेक्टली प्रभाव डालता है। और साथ ही साथ में एजुकेशन से सेल्फ कॉन्फिडेंस आता है और सेल्फ कॉन्फिडेंस जो है वो आपके जो है शरीर को बिल्कुल सही करता है, ठीक है, मतलब बीमार नहीं होने देता है। बट कभी-कभी क्या हुआ है कि जब एजुकेशन लेवल लो होता है किसी चीज़, किसी व्यक्ति का, तो उसकी हेल्थ कमज़ोर हो जाती है। HealthHealth कमज़ोर इसलिए हो जाती है क्योंकि उसे स्ट्रेस बहुत ज़्यादा होता है, उसके अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस कम होता है, ठीक है। अगर उसको पढ़ाई नहीं आ रही है, उसका एजुकेशन अच्छा नहीं है, तो वो धीरे-धीरे बीमार होने लगता है। तो इस तरह से ये जो है एक प्रकार से एक फैक्टर है जो कि हेल्थ को इन्फ्लुएंस करता है। नेक्स्ट आपका आता है सोशल एनवायरनमेंट। देखो सोशल एनवायरनमेंट का क्या प्रभाव पड़ता है हमारे बॉडी के ऊपर, तो सोशल एनवायरनमेंट का बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ता है। जैसे अभी आप ये समझ लीजिए कि आप अपनी सोसाइटी में रह रहे हैं, ठीक है, और आपकी जो सोसाइटी है, ठीक, आपकी सोशल स्टेबिलिटी बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है, आपके आपकी जैसे आपकी सोसाइटी है उसमें जो डाइवर्सिटी है वो बहुत सही नहीं है लोगों की। आप लोगों मतलब सोश मतलब इन्वायर बाहर जा रहे हैं लेकिन किसी से बातचीत नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है, या आपकी रिलेशनशिप किसी से अच्छी नहीं है, तो उस कंडीशन में लोग आपको उल्टा सीधा बोल रहे हैं और अच्छा नहीं बोल रहे हैं, ठीक है, आपके लोग सपोर्टिव नहीं है आपकी सोसाइटी आपकी, तो आपके अंदर ऐसे लो कॉन्फिडेंस आएगा और लो कॉन्फिडेंस आएगा तो स्ट्रेस होगा और स्ट्रेस होगा तो आपकी हेल्थ ख़राब हो जाएगी, ठीक है। इस तरह से एक सोशल इन्वायरमेंट अगर ख़राब है तो ये इन्फ्लुएंस करता है आपकी हेल्थ को। सोशल इन्वायरमेंट अच्छा है, आप लोगों से जा रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं अपने लोगों से, लोग सपोर्टिव हैं और आपको बढ़िया कॉन्फिडेंस दे रहे हैं, आपको मज़ा आ रहा है, आप अकेले नहीं हैं, आप सबके साथ में एक अच्छा कॉन्फिडेंस डेवलप होता है और एक अच्छा कॉन्फिडेंस डेवलप होगा तो आप बीमार नहीं पड़ेंगे या लोग बीमार नहीं पड़ेंगे, ठीक है। अक्सर बूढ़े लोग जो होते हैं वो बीमार क्यों हो जाते हैं, मतलब जो बुज़ुर्ग लोग होते हैं, एजेड लोग होते हैं, वो इसलिए बीमार हो जाते हैं क्योंकि उनको अकेलेपन में रहना पड़ता है, सोसाइटी उनके जैसी नहीं होती है, ठीक है, इसलिए वो अकेले रह रह के रह रह के बीमार पड़ जाते हैं। तो एक सोशल इन्वायरमेंट अच्छा होना चाहिए, आपकी लाइफ अच्छी चलेगी, ठीक है। नेक्स्ट आता है फिजिकल इन्वायरमेंट। तो फिजिकल इन्वायरमेंट का मतलब कि आप जहाँ पे रह रहे हैं वहाँ चारों तरफ जो मैन मेड इन्वायरमेंट है वो कैसा है, ज़्यादा मतलब अगर वहाँ पे बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन है, ठीक है, इन्वायरमेंटल कंडीशन सही नहीं है, तब आपके ऊपर बहुत ज़्यादा खासा प्रभाव पड़ेगा आपकी हेल्थ पर, ठीक है। आपके चारों तरफ लोग बहुत ज़्यादा बीड़ी सिगरेट पी रहे हैं तो आपके ऊपर एक बहुत खासा प्रभाव पड़ेगा, मतलब बहुत ख़राब सा प्रभाव पड़ेगा, ठीक। तो उसको ध्यान दें कि आपका जो फिजिकल एनवायरनमेंट है वो आप अच्छा कर सकते हैं और वो अच्छा करके रखें, ठीक है। अच्छा होगा तो आपकी हेल्थ अच्छी रहेगी, ठीक। नेक्स्ट आपका है healthy child development. Healthy child development का क्या मतलब है कि जैसे समझ लीजिए कि बहुत सारे छोटे छोटे बच्चे ही शुरुआत में ही जो बच्चे होते हैं अगर वो अच्छे घर में आ जाते हैं तो अगर उनका डेवलपमेंट सही से होता है, शुरुआत से उनको पोषण सही मिलता है, खाना पीना सही मिलता है, उनकी इम्यूनिटी अच्छी बनती है, ठीक है। तो साथ ही साथ में जब वो अच्छा न्यूट्रिशियस फूड खाते हैं, क्योंकि वो जिस घर में रह रहे हैं उसमें अच्छा इनकम आ रही है, पैसा आ रहा है, तो वो अब जब बड़े होंगे तो ठीक ठाक रहेंगे, उनकी इम्यूनिटी अच्छी रहेगी। लेकिन अगर मान लीजिए वहीं पे चाहे मतलब जो चाइल्ड का डेवलपमेंट है वो ऐसे पुअर फैमिली में हो रहा है तो उसको भोजन नहीं मिलेगा, सही से न्यूट्रिशियस फूड नहीं मिलेगा, तो वो धीरे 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 उसकी इम्यूनिटी कमज़ोर हो जाएगी और इम्यूनिटी कमज़ोर होगी तो उसका जो हेल्थ स्टेटस है वो बहुत लो हो जाएगा, ठीक है। तो ये भी थोड़ा सा प्रभाव डालता है। एक्चुअली कुल मिला के गरीबी और अमीरी से ही ये प्रभाव पड़ता है ज़्यादातर। गरीबी अमीरी का क्या मतलब है, और साथ में एजुकेशन भी होना चाहिए, आपके पास पैसा भी होना चाहिए, एजुकेशन भी होना चाहिए, और एजुकेशन होगा तो पैसा ही होगा ही, ठीक है, तभी आपकी हेल्थ अच्छी रह पाएगी। नेक्स्ट आपकी होती है personal health practice and coping skill. जैसे समझ लीजिए कि आप आपके पास पर्सनल हेल्थ प्रैक्टिस जो है वो अच्छी है, मतलब कहने का मतलब आप एक बैलेंस डाइट ले रहे हैं, आप स्मोकिंग नहीं कर रहे हैं, आप ड्रिंकिंग नहीं कर रहे हैं, तो आपकी हेल्थ बिल्कुल सही रहेगी। आपको पता है कि आपकी अपनी हेल्थ के लिए क्या करना है, और अगर नहीं पता है तो अपनी लाइफ में आप स्ट्रेसफुली जी रहे हैं, बहुत सारे चैलेंजेस झेल रहे हैं, या आप स्मोकिंग कर रहे हैं, ड्रिंकिंग कर रहे हैं और डाइट सही नहीं ले रहे हैं, तो आप बीमार पड़ जाएंगे। तो आपकी पर्सनल हेल्थ प्रैक्टिस जो है वो सही होनी चाहिए। आपको अपने हेल्थ के बारे में प्रैक्टिस सही करनी चाहिए कि आपको पता होना चाहिए कि आपको क्या खाना है क्या नहीं खाना है, तब आप स्वस्थ रह पाएंगे। दूसरा है हेल्थ सर्विसेज। हेल्थ सर्विसेज में मान लीजिए कि जैसे अब कोई भी बीमारी होती है तो उसके प्रिवेंशन के लिए आप आसानी से कहीं मतलब जा कर के आप हेल्थ से संबंधित आप सर्विसेज प्रोवाइड प्राप्त कर सकते हैं, तो बीमारी बहुत कम फैलेगी। तो ये तो गवर्नमेंट का काम है कि हेल्थ सर्विसेज आपको मिलती रहें। नेक्स्ट है social support network. Social support network का मतलब क्या है कि जैसे समझ लीजिए कि एक बेटर हेल्थ के लिए जो आपकी फैमिली है, आपके फ्रेंड्स है, आपकी कम्युनिटी है, वो आपको सपोर्ट करना है उनको, या वो आपको अगर सपोर्ट कर रहे हैं तो आपकी जो बॉडी है या वो हेल्दी रहेगी, मतलब आप हेल्दी रहेंगे। तो वही चीज़ मैंने शुरुआत में भी बोला कि सोशल एनवायरनमेंट आपका अच्छा होना चाहिए, मतलब आपकी फैमिली, आपके लोग, आपके फ्रेंड्स, आपकी कम्युनिटी, ये आपके लिए सपोर्टिव अगर है तो इसका बहुत खासा प्रभाव पड़ता है बॉडी के ऊपर, हेल्थ के ऊपर, ठीक है। तो ये एक डिटर्मिनेंट की तरह सही बात है काम करता है, हेल्थ को सही रखता है। और अगर सोशल सपोर्ट नेटवर्क अच्छा नहीं है, आप अकेले में रह रहे हैं, अकेले में जी रहे हैं एकांत में, तो आपका हेल्थ ख़राब हो सकता है। नेक्स्ट है बायोलॉजी एंड जेनेटिक एंडोमेंट। इसका क्या मतलब है, तो ऐसे समझ लीजिए कि कभी-कभी जो बीमारियां होती हैं वो जेनेटिकली भी प्रभावित होती हैं, तो उसी को इसमें बताया जाता है कि बहुत सारी बीमारियां जेनेटिकली हमारे बॉडी के अंदर आती हैं, ठीक है, वो उसके ऊपर ज़्यादा कंट्रोल नहीं किया जा सकता है। नेक्स्ट है जेंडर और फिर कल्चर। जेंडर में जैसे अगर हम डिजीज़ की बात करें तो बहुत सारी ऐसी डिजीज़ होती हैं जो केवल मेल में होती हैं और कुछ ऐसे जो केवल फीमेल में होती हैं, मतलब मेन और वुमेंस में अलग अलग डिजीज़ होती हैं, टाइप्स ऑफ डिजीज़ होती हैं। तो वही चीज़ इसमें बताया गया है कि ये भी कुछ फैक्टर होता है डिस्टर्ब करने के लिए हेल्थ को। नेक्स्ट है आपका कल्चर। कल्चर का क्या मतलब हुआ कि जैसे समझ लीजिए कि आप अपनी लाइफ में कहीं पे रह रहे हैं और, और ऐसे किसी ऐसी चीज़ में समझ लीजिए रह रहे हैं जहाँ पे पॉल्यूशंस बहुत ज़्यादा है, सॉरी पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, मतलब एक ऐसे कल्चर में जहाँ पे अलग-अलग लोग मतलब रह रहे हैं, अलग-अलग धर्म के लोग रह रहे हैं, अलग-अलग मानने वाले लोग रह रहे हैं, मतलब वहाँ की कम्युनिटी बहुत अलग टाइप की है और उसमें डाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो ऐसे कंडीशन में हो सकता है आपको वो सोशल सपोर्ट ना मिल पाए जो मिल सकता है। तो ऐसे कंडीशन में ये कल्चर्स भी आपको, आपकी हेल्थ को इन्फ्लुएंस करते हैं और अगर वो सपोर्टिव निकले तो फिर आप, आप हेल्दी रहेंगे, ठीक है। और एक एग्जांपल के थोड़े से हम लोग समझ रहे हैं सारी चीज़ें, तो जिसको हम ये सभी अपने अभी जो पढ़ा है इसको हम बोलते हैं डिटर्मिनेंट्स ऑफ द हेल्थ, और इसमें ये सारी चीज़ें हमने अभी तो पढ़ ली हैं। अब हम बढ़ते हैं थोड़ा सा आगे और नेक्स्ट चीज़ देखते हैं वो क्या है।
Indicators of the health. तो ये इंडिकेटर्स होते क्या हैं, तो सबसे पहले देखिएगा, कुछ ऐसे कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर्स होते हैं किसी भी इंडिविजुअल पॉपुलेशन के अंदर में जो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली हेल्थ को मेजर करते हैं। मेजर करने का मतलब उसको मापते हैं कि हेल्थ सोसाइटी में कैसी है, कैसी चल रही है, कितना हेल्थ स्टेटस कितना है, कितना नहीं है, उसी को हम लोग इंडिकेटर्स बोलते हैं, सूचक बोलते हैं। सूचक का मतलब क्या होगा कि जो चीज़ बताए कि कोई चीज़ कितनी ज़्यादा अच्छी है, कोई कितनी ज़्यादा ख़राब है, उसी को हम सूचक बोलते हैं। ठीक है, तो वही इंडिकेटर्स होते हैं हेल्थ के, कि जो हेल्थ के फीचर्स के बारे में मेज़र करें किसी भी पॉपुलेशन के अंदर या किसी भी इंडिविजुअल के अंदर। इंडिविजुअल का मतलब कोई सदस्य है, कोई व्यक्ति है उसके अंदर। अब कौन-कौन से इंडिकेटर्स हो सकते हैं, ध्यान दीजिएगा। जैसे अब यहाँ पे मैंने दस इंडिकेटर्स लिखे हैं, कौन-कौन से हैं? Mortality indicators, morbidity, disability, nutritional status indicator, health care delivery indicators, utilization rate, indicators of social and mental health, environmental indicators, socio economic indicators और हेल्थ पॉलिसी इंडिकेटर्स। तो चलिए देखते हैं, थोड़ा सा ऐसे बाकी डिटेल तो नहीं किया गया है, लिखा है नहीं है मैंने, बस ऐसे डिस्कस करेंगे जैसे अभी हम लोगों ने डायमंड डिटर्मिनेंट्स को डिस्कस किया था उसी तरीके से। तो मॉर्टेलिटी इंडिकेटर्स क्या-क्या होते हैं, मॉर्टेलिटी इंडिकेटर्स का मतलब क्या होता है, चलिए यही देख, थोड़ा सा देख लेते हैं। ऐसे समझ लीजिए कि किसी पॉपुलेशन के अंदर जो मृत्यु दर होती है उसे मॉर्टेलिटी इंडिकेटर्स बोलते हैं। तो जैसे कि किसी पॉपुलेशन के अंदर जितने लोग मर रहे हैं, जितने लोगों की डेथ हो रही है, उसकी हेल्थ थोड़ी सी उतनी ख़राब है, और जितने लोग मतलब ठीक ठाक है तो पॉपुलेशन की जो हेल्थ होती है वो अच्छी होती है। तो ऐसे थोड़ा सा देखते हैं कि मॉर्टेलिटी इंडिकेटर्स के बारे में कि मॉर्टेलिटी इंडिकेटर्स में क्या-क्या चीज़ें आती है। तो पहली है क्रूड डेथ रेट। जैसे किसी भी कम्युनिटी के अंदर, किसी पॉपुलेशन के अंदर हर साल एक हज़ार में से कितने लोगों की डेथ हो रही है, इसको हम बोलते हैं क्रूड डेथ रेट। ये डेथ रेट जितनी ज़्यादा होगी हेल्थ उतनी कमज़ोर होगी, और ये डेथ रेट जितनी कम होगी उतनी हेल्थ अच्छी होगी, हेल्थ का स्टेटस। लेकिन ये कन्फर्मली नहीं कहा जा सकता। वजह यह है कि हर पॉपुलेशन की अपनी एज होती है, और अगर एज वृद्धावस्था की है तो डेथ तो ज़्यादा ही होगी। तो ऐसे स्पेशली वो नहीं हो सकता है हेल्थ इंडिकेटर, लेकिन तब भी थोड़ा बहुत हेल्थ इंडिकेटर का काम करता है। दूसरी चीज़ होती है लाइफ एक्सपेक्टेंसी। लाइफ एक्सपेक्टेंसी का मतलब इतना ही समझ लीजिए, एवरेज जैसे कि एक पॉपुलेशन के अंदर जो एवरेज लोग बॉर्न हो रहे हैं उसी हम लाइफ एक्सपेक्टेंसी बोलते हैं। ठीक है, ये पीपल्स जो है वो कितनी, लोग जो है वो कितने साल तक जी रहे हैं, कितने दिन तक जी रहे हैं पैदा होने के बाद में, उसी को हम बोलते हैं। तो ये भी एक इंडिकेटर हो सकता है कि जैसे किसी कम्युनिटी के अंदर में ज़्यादातर अगर देखा जाए तो जो बूढ़े लोग हैं वो सौ साल के हैं, ठीक है, बहुत बड़े हैं और हेल्दी जीवन जी रहे हैं, तो उसका जो कम्युनिटी का जो हेल्थ स्टेटस है वो अच्छा होता है, ठीक है। नेक्स्ट होता है आपका infant mortality rate. Infant mortality rate में क्या होता है कि जैसे बच्चों का जन्म होता है और प्रत्येक साल एक हज़ार जीवित बच्चों में कितने लोग बच्चों की डेथ हो रही है, जो इन्फेंट्स होते हैं, मतलब एक हज़ार लोग पैदा हुए उनमें से कितने मर गए, उसी को हम बोलते हैं इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट, ठीक है। अगर ये बहुत ज़्यादा है तो हेल्थ, ये इंडिकेट करता है कि हेल्थ आपकी सही नहीं है, कम है तो वही हेल्थ सही है, कम्युनिटी की हेल्थ की बात होती है, ठीक है, आपकी हेल्थ नहीं कम्युनिटी हेल्थ की बात होती है, ये बात ध्यान दीजिएगा। दूसरा है चाइल्ड मॉर्टेलिटी रेट, मतलब एक से चार, मतलब ऐसे पर ईयर एक से चार साल के बच्चों में अगर देखा जाए तो एक हज़ार बच्चों में जितने लोगों की डेथ होती है उसको हम बोलते हैं चाइल्ड मॉर्टेलिटी रेट, ठीक है। और ये ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, ज़्यादा होगी इसका मतलब हेल्थ अच्छी नहीं है बच्चों की, ठीक। आपको मैं बताऊं कि जो डेवलप्ड कंट्री कंट्रीज़ हैं वहाँ पे ये रेट बहुत कम होती है, जबकि डेवलपिंग कंट्री में बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है। नेक्स्ट है मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट। कहने का मतलब माता की डेथ हो जाती है रिप्रोडक्टिव स्टेज में अगर, तो उसे हम बोलते हैं मॉर्टेलिटी मॉर्टेलिटी रेट, ठीक है। मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट, जो मदर है वो अगर उसकी डेथ हो जाती है तो ये भी इंडिकेट करता है कि हेल्थ की व्यवस्था अच्छी नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट होता है डिजीज़ स्पेसिफिक मॉर्टेलिटी। इसका मतलब आप जानते हैं कि अगर किसी स्पेसिफिक डिजीज़ की वजह से मृत्यु होती है तो ये तो ऐसे ही इंडिकेट करेगा कि हेल्थ अच्छी नहीं है, जैसे कि कैंसर की वजह से हो सकती है, डायबिटीज़ की वजह से हो सकती है, दूसरी डिजीज़ की वजह से हो सकती है, ठीक। तो ये सारी चीज़ें होती हैं थोड़ा सा जो कि इंडिकेट करती है हेल्थ के बारे में कि हेल्थ का स्टेटस कैसा है, अच्छा है या नहीं है, ठीक है। अभी दूसरी चीज़ होती है मॉर्बिडिटी इंडिकेटर्स। मॉर्बिडिटी इंडिकेटर्स का मतलब होता है कि किसी भी कम्युनिटी के अंदर कितनी ज़्यादा बीमारियां हो रही हैं, क्योंकि ये जो बीमारियां होती हैं, ठीक है, रेट ऑफ डिजीज़ इलनेस, उसी को हम बोलते हैं मॉर्बिडिटी। और मॉर्बिडिटी इंडिकेटर्स जो होते हैं वो जैसे देखेंगे कि बीमारियों का रेट बहुत ज़्यादा है तो इसका मतलब हेल्थ आपका इंडिकेट करेगा ना कि हेल्थ जो है वो सही नहीं है, ठीक है, हेल्थ अच्छा नहीं है, ये आ, किसी भी वजह से हो सकता है, ठीक है। जो मॉर्बिडिटी इंडिकेटर्स होते हैं, आ, मतलब जो बीमारियां होती हैं वो किसी भी तरीके से हो सकती हैं और ये जो है हेल्थ पर बहुत खासा प्रभाव डालती हैं। नेक्स्ट होता है डिसेबिलिटी रेट। डिसेबिलिटी रेट का मतलब ऐसे बहुत सारे लोग, देखिए पहले विकलांगता होती थी, अभी बहुत कुछ सही हो गया, उसके बावजूद भी अभी भी विकलांगता डिसेबिलिटीज़ हैं इंडिया में, या बहुत सारे ऐसे डिजीज़ जो डिसेबिलिटी के कारण होते हैं वो डिजीज़ भी इंडिया में होते हैं। तो ये सारे डिजीज़ जो है, जैसे वो डिसेबिलिटी आपकी जो हो सकती है किसी स्पेसिफिक डिजीज़ की वजह से है, या फिर किसी क्रोनिक डिजीज़ की वजह से है या फिर एक्सीडेंट की वजह से है, ठीक है। तो ये डिसेबिलिटी जो होती है वो किसी भी पॉपुलेशन में हेल्थ इंडिकेट करती है कि हेल्थ कैसी है। जिसमें ज़्यादा लोग रह रहे हैं उसकी हेल्थ थोड़ी सी ख़राब होती है, हेल्थ स्टेटस सही नहीं होता है, ठीक है। नेक्स्ट आता है न्यूट्रिशनल न्यूट्रिशनल स्टेटस इंडिकेटर्स, मतलब किसी भी कम्युनिटी के अंदर न्यूट्रिशनल स्टेटस कैसा है तो ये भी इंडिकेट करता है। अगर खाने की पीने की व्यवस्था सही नहीं है तब भी आपका क्या होगा कि जो हेल्थ होगा वो अच्छा नहीं होगा, ठीक है। और बहुत सारे बच्चों की जैसे इसमें क्या होगा कि जब बच्चों को न्यूट्रिशन नहीं मिलता है, खास करके जब जब बच्चों का जन्म होता है उस समय जब न्यूट्रिशन उनको नहीं मिलता है तो वो अंडर न्यूट्रिशन आ जाते हैं, ठीक है। माल न्यूट्रिशन जिसको बोलते हैं हम लोग, कुपोषण का शिकार हो जाते हैं, बीमारियां फैल जाती हैं। बच्चे जो स्कूल में आते हैं, कॉलेज जाते हैं, वो अपने हिसाब से जितना उनको होना चाहिए उतने मोटे तगड़े नहीं हैं, ठीक है, उतने मतलब न्यूट्रिशनल न्यूट्रिशन उनको नहीं मिले हैं, न्यूट्रिशन नहीं मिले हैं तो फिर वो दुबले पतले होते हैं, ठीक है, उनकी वजन कम होता है, लंबाई कम होती है, तो ऐसे में इम्यूनिटी कमज़ोर होगी और उनको बहुत सारी बीमारियाँ हो सकती हैं और ये हेल्थ के स्टेटस को गिराता है। नेक्स्ट है health care delivery indicator. Health health care delivery indicator का मतलब क्या होता है कि एक ऐसे इंडिकेटर्स होते हैं, ऐसा समझ लीजिए, मतलब जो हेल्थ केयर होता है, जो भी हेल्थ होती है वो आपके पास तक कैसे पहुंच रही है। जैसे अगर कम्युनिटी के अंदर देखा जाए तो क्या डॉक्टर्स का और पॉपुलेशन का रेशियो सही है? अगर ये ठीक ठाक होता है तो हाँ ये सही है कि आपकी हेल्थ स्टेटस अच्छी होगी क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति को डॉक्टर मिल जा रहा है। डॉक्टर और नर्स का रेशियो कैसा है, ठीक है, पॉपुलेशन के अंदर। पॉपुलेशन और हॉस्पिटल बेड रेशियो कैसा है, ठीक है, कितने लोगों पे कितना बेड है हॉस्पिटल में। तो ये सारी चीज़ें होती है जो एक तरह से इंगित करती हैं कि हेल्थ स्टेटस कैसा होगा। जैसे इंडिया के अंदर देखा जाए तो ऐसा बहुत कम हॉस्पिटल हैं और बहुत कम डॉक्टर्स हैं, ठीक है, बहुत कम नर्स हैं अगर पॉपुलेशन के बेस पर देखा जाए तो। इस वजह से इंडिया का हेल्थ स्टेटस वैसे भी अभी बहुत ज़्यादा सही नहीं है, ठीक। नेक्स्ट जैसे अगली बात करें अगर तो होता है यूटिलाइजेशन रेट। यूटिलाइजेशन रेट का मतलब क्या जितना हॉस्पिटल है उसको यूटिलाइज किया जा रहा है सही से, ठीक है, क्या हर व्यक्ति इस हॉस्पिटल में पहुंच पा रहा है और वहाँ पे हेल्थ केयर हेल्थ नीड्स को ले पा रहा है कि नहीं ले पा रहा है, ठीक है, ये सब होता है यूटिलाइजेशन रेट में, मतलब कितना यूटिलाइजेशन हो रहा है हॉस्पिटल्स का या हेल्थ केयर सिस्टम का, ठीक। तो एक चीज़ वहाँ जहाँ तक मुझे लगता है कि अभी बताया भी जाता है कि ठीक है थोड़ा बहुत यूटिलाइजेशन तो हो ही रहा है। जैसे आपको पता है कि बहुत समय पहले बहुत सारी बीमारियाँ होती थी और जब से वैक्सीनेशन की शुरुआत हुई है तब से बहुत सारी बीमारियाँ ख़त्म हुई हैं, ठीक है। जैसे टिटनेस है, डिप्थीरिया है, वूपिंग कफ है, पोलियो है, ट्यूबरकुलोसिस पे भी बहुत ज़्यादा विराम लगाया जा चुका है, मीजल्स पे विराम लगाया जा चुका है, क्योंकि जो ड्रग्स का जो हेल्थ केयर सिस्टम्स हैं या हेल्थ केयर एसेसरीज हैं उन सभी का यूटिलाइजेशन सही से हो रहा है, ठीक है।
और वैसे भी हॉस्पिटल्स भी बढ़ रहे हैं। <clears throat> और जैसे जो प्रेग्नेंट लेडीज़ होती हैं उन उन सभी को भी हॉस्पिटल में अच्छे से उनकी देखरेख की जा रही है, ठीक है। और जो नियोनेटल की डेथ रेट थी उसको भी कम किया गया है। तो एक तरह से हेल्थ स्टेटस यूटिलाइजेशन के थ्रू बढ़ तो रहा है, लेकिन अभी भी और भी ज़रूरत है लोगों को कि वो सही से उसका यूटिलाइजेशन करें। <clears throat> नेक्स्ट है indicators of social and mental health. Indicators of social and mental health का मतलब क्या है कि किसी भी व्यक्ति का जो सोशल एंड मेंटल हेल्थ है वो कैसा है। बहुत सारे लोग जो है, जैसे एक कम्युनिटी है, उस कम्युनिटी के अंदर में कितने लोग जो है जहर खा ले रहे हैं, मर जा रहे हैं, कितने लोग सुसाइड कर ले रहे हैं, फांसी लगा ले रहे हैं, ठीक है। और कितने लोग उसमें छोटे बच्चे ऐसे अपने की डेथ हो जा रही है, उसके बहुत सारे लोग क्या कहते हैं भ्रूण हत्या करते हैं, ठीक है। तो वो क्या हो रहा है। अल्कोहलिज्म कितने लोग ले रहे हैं, मतलब ड्रग अब्यूज़ कितने लोग कर रहे हैं, स्मोकिंग कितने लोग कर रहे हैं, ठीक। और ट्रैफिक एक्सीडेंट में कितने लोगों की डेथ हो रही है, फैमिली वायलेंस की वजह से कितने लोग बीमार पड़ रहे हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो होती हैं, ये सारी जो चीज़ें होती हैं वो एक प्रकार से हेल्थ का इंडिकेटर ही होती हैं, जो कि सोशल और मेंटल इंडिकेटर्स होती हैं हेल्थ के लिए। ऐसा कैसे कि ये सारी चीज़ें बताती है कि समाज थोड़ा सा बीमार है, ठीक है, अगर ऐसा कुछ हो रहा है तो। नेक्स्ट आपका आता है इन्वायरमेंटल इंडिकेटर। एनवायरमेंटल इंडिकेटर का मतलब ये होता है कि जैसे आपके चारों तरफ आ, मतलब आपकी जो कम्युनिटी है, क्या वहाँ पे बहुत ज़्यादा पॉल्यूशंस है, ठीक है, उनकी रोड सही नहीं है, या फिर वाटर पॉल्यूशन है, रेडिएशंस हैं, तो ये भी इंडिकेटर होता है क्योंकि ये हेल्थ के स्टेटस को गिराता है। और अगर बहुत स्वच्छ होगा तो हेल्थ इंडिकेटर मतलब हेल्थ जो होगी आपकी वो सही होगी। अब अगर बात करें सोशियो इकोनॉमिकल या इकोनॉमिक इंडिकेटर्स की, सोशियो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स ये क्या होता है, तो इसका मतलब ऐसे समझ लीजिए कि socio economic indicator sir directly health को मेजर तो नहीं कर पाता है, ठीक है, लेकिन इतना मैं कह सकता हूँ कि ये ऐसे इंडिकेटर्स होते हैं जो कि अगर आपका इन सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन सही है तब आप आराम से हॉस्पिटल जाएंगे, मेडिसिन्स लेंगे, ठीक है, और आपके पास इनकम होगी, आपके पास पैसा भी होगा, आप हेल्थ केयर्स को अपने घर बुला सकते हैं, ठीक है। कहने का मतलब आप, आप हेल्दी रह सकते हैं, आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा। अब बहुत सारे सोशियो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स होते हैं जो कि निर्धारित करते हैं कि हेल्थ कैसा होगा। जैसे रेट ऑफ पॉपुलेशन इंक्रीज, अगर पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा बढ़ रही है तो हेल्थ ख़राब होगा, ठीक है। अनएम्प्लॉयमेंट रेट अगर ज़्यादा हो रही है तब भी हेल्थ जो है उसका स्टेटस ख़राब होगा। डिपेंडेंसी रेशियो अगर ज़्यादा है तब भी, और लिटरेसी रेट अगर ज़्यादा है तब तो ठीक है, और अगर कम है तब भी हेल्थ स्टेटस ख़राब होगा। फैमिली की साइज़ ज़्यादा बड़ी है तब भी हेल्थ स्टेटस ख़राब होगा, कम है तो ठीक है। आपकी हाउसिंग, आपके घर में।
आपके एक कमरे में कितने लोग रह रहे हैं। कहने का मतलब आपका घर अगर बड़ा है और लोग कम है तो अलग-अलग कमरे में लोग, लोग रहेंगे और अगर किसी को कोई बीमारी होती तो दूसरे को नहीं होगी, ठीक है। तो एक तरह से हेल्थ सही रहेगी। और आप लोग मतलब जो पीपल्स हैं, जो सोसाइटी है, उसमें से जो भी लोग हैं उन उनकी अपनी अपना पोषण प्राप्त करने की क्षमता कितनी है, ठीक है, तो वो भी डिपेंड करता है कि उनको बीमारियां नहीं होंगी। नेक्स्ट आपका है health policy indicator. Health policy indicators में क्या है कि किसी भी कंट्री की, किसी भी पॉपुलेशन की जो गवर्नमेंट है वो हेल्थ पॉलिसी कैसी बना रही है, वो भी इंडिकेट करता है कि पॉपुलेशन की जो हेल्थ है वो कैसी होगी, ठीक है। जैसे बहुत सारी जो जो एडिक्वेट रिसोर्सेज हैं हेल्थ के लिए, क्या गवर्नमेंट उसको दे रही है, सरकार उसको दे रही है लोगों को, अगर दे रही है तो हेल्थ अच्छा है, अगर नहीं दे रही है तो हेल्थ अच्छी नहीं रहेगी, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये थे कुछ इंडिकेटर्स जो कि हमने बताए, इंडिकेटर्स ऑफ हेल्थ। अभी नेक्स्ट वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कॉन्सेप्ट ऑफ डिजीज़ के बारे में, ठीक है। तो तब तक के लिए नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद आप वीडियो देखने के लिए। और वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ। हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर लीजिएगा। Thank you.